देश की सियासत में जो गठबंधन बन रहा है, अभी दूसरा गठबंधन बना नहीं तो हम तीसरा बनाने लगे। बीजेपी सरकार को हटाना चाहते हो तो फिर वहां प्रधानमंत्री का अड़चन नहीं आना चाहिए। वो नीतीश जी को प्रधानमंत्री मान ले हैं, मान लें। अखिलेश जी से नहीं मिलेंगी लेकिन नीतीश जी से तो मिलेंगी, सोनिया जी से मिलेंगी, लालू जी से मिलेंगी, तेजस्वी से मिलेंगी। मिल करके उनको समझावें कि भाई एक चेहरा है, नीतीश जी हैं, इनको हम लोग प्रधानमंत्री बनाना चाहते हैं। सारे लोग मिल जाएंगे तो हम साठ से पैंसठ परसेंट वोट इकट्ठा करके हम देश में सरकार बना सकते हैं। मायावती जी आप ही बनो, अगर वो कहती है नहीं हमको नहीं, तो चले मल्लिकार्जुन खड़गे के यहाँ पहुंच जाए लोग, भाई आप बनो। हम अखिलेश के विरोधी थोड़े हैं। चार बार सरकार सपा की बनी तो चार बार में खाली यादव जी मुख्यमंत्री बनेंगे। राजभर का नंबर कब आएगा, पटेल का नंबर कब आएगा, चौहान का, बिंद का, केवट का, मल्लाह का नंबर कब आएगा? जातिवार जनगणना की बात क्यों, हिस्सेदारी नहीं मिल रही है, चाहे शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, रोजगार हो, नौकरी है। इसी नाते न लोग कहना कि जातिवार जनगणना होनी चाहिए।
नमस्कार, हमारे साथ है सुभाषपा के अध्यक्ष OP Rajbhar ji. OP Rajbhar ji अकेले ही चल दिए, साथ नहीं मिला कि आ, किसी ने साथ दिया नहीं?
हम तो पैदा अकेले हुए हैं तो अकेला ना चलेंगे।
अच्छा, तो कितनी झंडे झंडे गाड़ पाएगी आपकी पार्टी निकाय चुनाव में?
देखिए, निकाय चुनाव में अभी तक पांच मेयर के प्रत्याशी हम लोगों ने पर्चा भरवा दिया है, सिंबल भी आ, पर्चे वैध हो गए हैं। आपके आनंद तिवारी जी यहीं हैं बनारस के, आपके इलाहाबाद प्रयागराज जिसको पहले हम लोग इलाहाबाद कहते हैं, वहाँ से उपेंद्र निषाद जी लड़ रहे हैं। फिरोजाबाद से कश्यप हैं, रंजनी कश्यप कश्यप हैं, और गाजियाबाद से एक क्या नाम है, गाजियाबाद से लड़ रहे हैं, महिला सीट है, महिला नाम याद नहीं है। नहीं नहीं,
अच्छा, किस किसको कंपटीशन समझ रहे हैं इस चुनाव में, बीजेपी या फिर सपा या बसपा?
देखिए कहीं कोई कंपटीशन किसी का नहीं है। इस समय मालिक जनता है, मालिक जनता है, जनता को निर्णय देना है। जब तक काउंटिंग नहीं हो जाती है, जब तक काउंटिंग नहीं हो जाती तब तक सभी प्रत्याशी जनता के बीच में जो जज हैं जिनको फैसला देना है वो जाकर के वो फैसला लेने वाले उनके बीच में हाथ गोड़ जोड़ रहे हैं, अपनी बात बता रहे हैं कि भाई हम, जैसे हमारा नेता घूम के कह रहा कि भाई हम घरेलू बिजली का बिल माफ़ करने की लड़ाई लड़ रहे हैं, हम एक समान अनिवार्य फ्री शिक्षा की बात को लेकर के हम लड़ रहे हैं, हम गरीबों का इलाज फ्री करने के लिए लड़ रहे हैं, हम जातिवाद जनगणना कराने के लिए लड़ रहे हैं, हम सफाई जो अलग अलग समस्याएं हैं, जैसे नगर निकाय की, नगर निगम की अलग है, नगर पंचायत की अलग है, नगर पंचायत परिषद की अलग है, तो अलग अलग समस्याएं हैं। कहीं बिजली की समस्या, कहीं पानी की समस्या, कहीं सीवर की समस्या, कहीं सफाई की समस्या, तो हर चीज़ों को आम जनता की समस्याओं को लेकर के हम लोग जनता के बीच में हमारे लोग जा कर के, हमारे प्रत्याशी, हम लोग खुद जा कर के कि भाई अब आप लोग जज हो, हम लोग भिखारी हैं,
अच्छा, एक बयान आपका सामने आया था कि आप मायावती को प्रधानमंत्री बनाना चाह रहे हैं, खड़गे जी को बनाना चाह रहे हैं, उधर सपा जो है वो अखिलेश यादव को प्रधानमंत्री के तौर पे आगे बढ़ाना चाह रही है, इसको आप कैसे देखते
नहीं, क्यों सपा की गवर्नमेंट बनेगी तो खाली यादव जी मुख्यमंत्री बनेंगे, पटेल क्यों नहीं बनेगा, मौर्य क्यों नहीं बनेगा, राजभर क्यों नहीं बनेगा, चौहान बिंद निषाद क्यों नहीं बनेगा? क्या दूसरे के विषय में वो नहीं सोच सकते? देश की कुर्सी पर बैकवर्ड बैठ गया, सामान्य वर्ग बैठ गया, तो दलित का नंबर नहीं आना चाहिए? तो दो ही चेहरा हमारे निगाह में है, दो ही चेहरा हमारे निगाह में है, एक मल्लिकार्जुन खड़गे जो कांग्रेस के नेता हैं और एक यूपी में मायावती जी हैं।
हैं? ज्यादा पसंद किसको कर रहे हैं आप?
हम तो यूपी वाले हैं ना, <laughs> तो यूपी में मायावती जी को पसंद करते हैं।
तो मायावती जी। तो आप चाह रहे हो कि मायावती जी को प्रधानमंत्री,
नहीं, मेरा जो देखिए, मेरा जो कहने का तात्पर्य है, ये तात्पर्य है कि देश की सियासत में जो गठबंधन बन रहा है, अभी दूसरा गठबंधन बना नहीं तो हम तीसरा बनाने लगे, अभी तो दूसरा बना नहीं तो हम तीसरे गठबंधन की बात करें, ठीक, अच्छी बात है। आप सब लोग नीतीश जी को ही अगर मान रहे हो तो नीतीश जी को मान लो, बीजेपी को हटाना चाहते हो, बीजेपी सरकार को हटाना चाहते हो तो फिर वहां प्रधानमंत्री का अड़चन नहीं आना चाहिए। अगर मायावती जी को छोड़ दो, अगर सारे लोग जो अब तक लोग हैं वो नीतीश जी को प्रधानमंत्री मान ले हैं, मान लें। अगर मायावती जी नहीं मान रही हैं तो ये सब लोग मायावती जी के पास जाएं, बारी बारी जाएं। ठीक है, अखिलेश जी से नहीं मिलेंगी लेकिन नीतीश जी से तो मिलेंगी, सोनिया जी से मिलेंगी, लालू जी से मिलेंगी, तेजस्वी से मिलेंगी, ममता जी से मिलेंगी। तो इनसे ये लोग मिल करके उनको समझावें कि भाई एक चेहरा है हम लोगों के बीच में, जो नीतीश जी हैं, इनको हम लोग प्रधानमंत्री बनाना चाहते हैं, आप आइए। आपके पास जो चुनाव आयोग का उत्तर प्रदेश में वोट का है रेशियो साढ़े बारह परसेंट आपके पास वोट है, आप हो जाइए, कांग्रेस हो जाए, नीतीश हो जाए, सपा हो जाए, सारे लोग मिल जाएंगे तो हम साठ से पैंसठ परसेंट वोट इकट्ठा करके हम देश में सरकार बना सकते हैं। ऐसा ऐसा लोगों का है। तो जब अगर मायावती जी नहीं तैयार होती हैं तब इन लोगों को छोड़ दें प्रधानमंत्री की कुर्सी, एक लक्ष्य हो बीजेपी को हटाना, तो उस समय मायावती जी आप ही बनो। अगर वो कहती है नहीं हमको नहीं, तो चले मल्लिकार्जुन खड़गे के यहाँ पहुंच जाए लोग, भाई आप बनो। देखिए, दलित अगर होता है,
मतलब अखिलेश जी नहीं बने।
हम अखिलेश के विरोधी थोड़े हैं, चार बार सरकार सपा की बनी तो चार बार में खाली यादव जी मुख्यमंत्री बनेंगे? राजभर का नंबर कब आएगा, पटेल का नंबर कब आएगा, चौहान का, बिंद का, केवट का, मल्लाह का नंबर कब आएगा? इसका भी तो नंबर आना चाहिए। ये हमारा कहने का मकसद, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। अब हिस्सेदारी की लड़ाई है, हिस्सेदारी के लिए हम लड़ रहे हैं, हिस्सेदारी के लिए सपा लड़ रही है, हिस्सेदारी के लिए सभी सारी पार्टियां लड़ रही हैं। तो हिस्सेदारी दो भाई, जातिवार जनगणना की बात क्यों?
हिस्सेदारी नहीं मिल रही है, चाहे शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, रोजगार हो, नौकरी है। इसी नाते न लोग कहना कि जातिवार जनगणना होनी चाहिए ताकि सबको हिस्सा मिले। तो राजनीति में हिस्सेदारी कैसे मिलेगी?
अच्छा, एक सवाल मेरा ये है कि मीडिया में ऐसी रिपोर्ट से बीजेपी से बहुत दोस्ती आपकी गहरी हो रही है, बीजेपी से आपकी दोस्ती बहुत गहरी हो रही है, मुलाकात हो रही है अंदर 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 अंदर, चौबीस का चुनाव बीजेपी के साथ मिलकर लड़ेंगे क्या?
हाँ, अरे सवाल करिए, अभी तो हम आपके साथ हैं, ठीक है ना।
अच्छा जी।
हम आधी आबादी जो महिलाओं की है, हम अभी महिलाओं के बीच में हैं, उनको समझा रहे हैं कि लोकसभा विधानसभा में आधी सीटें आरक्षित हो जाएं, लोकसभा विधानसभा में आधी सीटें आरक्षित हो जाएं महिलाओं के लिए, नौकरियों में आधी सीटें उनकी आरक्षित हो जाएं और शिक्षण संस्थाओं में भी चाहे प्राइवेट हो चाहे सरकारी आधी सीटें आरक्षित हो जाएं।
एक आखिरी सवाल आपसे है कि प्रयागराज में शूट आउट हुआ, असद का इनकाउंटर हुआ और एक आपका वीडियो बहुत वायरल हो रहा था कि मैं खुद ही बहुत बड़ा गुंडा हूँ और माफिया हमारे सलाम ठोकते हैं, और चौबीस का चुनाव जो है वो हिंदू वर्सेस मुस्लिम के तौर पर पोर्ट्रे कर दिया जा रहा है, इसको आप कैसे देखते हैं?
नहीं, देखिए, जो घटना हुई दुखद घटना है। पुलिस कस्टडी में उमेश पाल की हत्या हुई। विजिलेंस विभाग कहाँ का क्या कर रहा था? अतीक की हत्या पुलिस की कस्टडी में हुई। ये दुर्भाग्य है, ये दुर्भाग्य है। और चौबीस का चुनाव राजभर तो हिंदू बन के वोट नहीं देगा, तो हिंदू बन के वोट नहीं देगा, यादव तो हिंदू बन के वोट नहीं देगा, ये तो अपनी अपनी पार्टी को वोट देगा। तो जो जहां है वो अपनी जगह सेट होकर के जहां गठबंधन होगा वहां वोट देगा। ये कटु सत्य है। अब कोई चिल्लाए कि हिंदू बनाम मुसलमान, वो अलग बात है, लेकिन हम तो देख रहे हैं कि मुसलमान भी बीजेपी की बात कर रहा है। आप लोगों के भी चैनल पे देख रहा हूं कि मुसलमानों को भी बीजेपी में ले आने की कवायद हो रही है, लोग जा भी रहे हैं, बोल भी रहे हैं।
अच्छा, एक ये कि क्या कभी अखिलेश के साथ जाएंगे? और ऐसी खबरें आ रही है कि चाचा भतीजे में फिर ठन गई है।
वो तो मैंने पहले ही कहा था ना कि जो दरार खींच गई है वो पट नहीं सकती, वो पट नहीं सकती है।
नहीं है।
राजनीति में किसी बात से इनकार नहीं किया जा सकता है, संभावनाएं सब जगह बरकरार रहती हैं। जैसे आपने देखा कि पीडीपी और भाजपा का समझौता हुआ, बसपा और सपा का समझौता हुआ, नीतीश बीजेपी का समझौता हुआ, नीतीश लालू का समझौता हुआ, जो संभव नहीं था। तो इन सब चीज़ों को लेकर के समझौते कहीं भी किसी समय किसी के साथ हो सकते हैं।
चलिए, हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद राजभर जी।
Thank you.